आज है मेरे पास शुगर बॉक्स की थर्ड एनिवर्सरी एडिशन ये मुझे कल मिला था और आप देखी रहे होंगे कि मेरे चैनल पर आज कर कोई भी उन्बॉक्सिंग नहीं हो रही है क्योंकि मैं कोई सब्सक्रिप्शन बॉक्स को सब्सक्राइब ही नहीं किया तो उसकी तो एक अलग कहानी है जिसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी लेकिन मतलब मैं एतनी एक्साइटेट थी कि वन एन ओनली सब्सक्रिप्शन बॉक्स मैंने किया तो मेरा बड़ा मनता कि मैं अच्छे से रेडी होके और इसकी अन्बॉक्सिंग करूँ लेकिन आज जब सुबह मैं उठी तो मेरी जो गर्दन है न वो बलकुल जाम हो गई है किसी भी साइड मोड़ी नहीं रही है मतलब खाना पीना तक मुश्किल हो गया उपर से घर वाले मेरी हसी उड़ा रहे है कि ये भूतनी की तरह मूँ क्यों करे हो यो वाई गॉर्मन का भूतनी की तरह मूँ करे हैं वो हीली नहीं दिये तो मैंने सोचा चलो कोई बात नी इसका भी अपना मज़ा लेना चाहिए तो ये वाली अन्बाक्सिंग कर लेते हैं बिहाइंड दा कैमरा क्या हर्जा है साही है ना तो अब फटाफट बाक्स को खोल लेते हैं इसमें तो वाइट वाला शुगा बाक्स नहीं है कौन सा है ये लग रहा है मैंने उल्टा खोल दिया है एक सेकंड गाइस इसको निकाल लूँ भाई निकला भाई मेरी गर्दन का मजाग मत उड़ा बे वेट ए सेकंड ओके तो ये गोल्ड में इसलिए है क्योंकि ये थर्ड अनिविवर्सरी है और ये है गोल्ड एडिक्शन तो मस्ट लग रहा है खोलते हैं और देखते हैं कि का है इसके अंदर थोड़ा सा मैं स्लो वर्क कर रही हूं अपनी नेक के और जैसे तो थोड़ा सा मैं ये चाहरी हूं न कि मैं इसको रियल टाइम में करूं जिससे मेरे एक्स्प्रेशन्स भी आपको मैं शो कर सकूँ वरना तो मैं इसको बढ़ा भी सकती हूं स्पीड वीडियो की लेकिन मैं वो नहीं करना चाहती हूं तो ये है हमारा गोल्डन कलर का बॉक्स जिस पर है ये ब्लैक रिबॉन बहुत अच्छा लग रहा है यार कस्तम से बहुत अच्छा लग रहा है तो इसको खोलते हैं और सबसे पहले ये है हमारा वही गोल्ड एडिशन तो वी टर्न थ्री ये बात तो सही है यार मैंने शुगर बॉक्स का साथ कभी नहीं छोड़ा शुगर बॉक्स थैंक यू कि तुमने मेरे एफ़र्ट को पहचाना वी बिंग तो यू तो इसका इंस्टाग्राम पे चल रहा था कि ये वाला प्रोड़क्ट चाहिए या वाला चाहिए जैसे कि हुड़ी चाहिए या एर कफ्स चाहिए लब कई चीज़े थी मुझे तो इससे में यादी नहीं है तो मैंने वोट कर दिया था लेकिन गाइस सची मुझे बता रही हूँ कि मैंने कोई भी अन्बॉक्सिंग नहीं देखी कोई स्नीक पिक नहीं देखी कि फाइनली हमें क्या मिल रहा है तो मेरे लिए सब कुछ एक सर्प्राइज है तो यह हमको इयर मफ्स मिले हैं वाव बहुत शॉफ्ट है यार और टाइमली मिल भी गया है एवं मैं पहन के देखूँ बहुत सही है कसम से अब मैं दिखानी सकती है अपना मुढ लेकिन बहुत सही है बिलकुल कान को अच्छे से ढग दिया और यह भी नहीं लग रहा है कि कहीं पहुँपे कोई स्ट्रेंग पढ़ रहा है या अन заб君फर्टेबल फील हो रहा है जा कुछ नहीं लग लग रहा है प्रोडक्ट है यह वाव फिर है ओके यह गलव्स है हमारे कैसे पहनना है इनको ऐसी पहनना है ना तो मेरा हाथ तो यार इसमें काम कैसे करेगा मुटा बलत तरीके से तो नहीं पहनने हूँ यार ऐसी पहनना होगा कुछ करना नहीं है जब पहनेंगे तो बस अराम करना है लग रहा ऐसा देखूं थम के लिए कोई ओपनिंग है भाई कोई है आपके पास ओपनिंग नहीं है जी एसी पहनना है इदर है भाई मुझे लग रहा था मैंने ऐसे कभी पहने नहीं है तो आपको मजाग उड़ाने है उड़ा लो मुझे इत्ती देर बात समझ में आया तो इस रियली रियली कमफोर्टेबल माई कॉर्ड एंड सो फैंसी मतलब पार्टी में भी पहन के जा सकते है और यह ब्लैक कोलर तो किसी भी उसके साथ अच्छा लगेगा आश्म है इस रियली एंड वार्म भी बहुत है और वूल बहुत सॉफ्ट है अच्छी क्वालिटी का लग रहा है ऐसा नहीं कि कोई आसी वैसी क्वालिटी का हो तो यह हमारा सेकंड प्रोडक्त था फिर है हमारा यह इसके अंदर देखते हैं क्या है अभी तक तो सब कुछ मुझे बहुत पसंद आया है हमेशा ही आता है इसमें कौन सी नई बात है शुगर बॉक्स शुगरी बात है ओ माई गॉड वाव क्या यरिंग्स है अल्ट्रा लाइट एन अल्ट्रा शीक माई गॉड आ लव देम यह पैटर्न है यह वोडन है इसका वो यह दोना चीज़ अमेजिंग है अमेजिंग आई लाव इट आई विश कि मैं कैमरे के सामने साही से बना रही होती तो आपको पेहन के भी दिखा देती लेकिन कोई बात नहीं सब कुछ अपने मन का हमेशा नहीं हो जाता है और यह है आपका हर्शीज का है क्या हर्शीज का है कैंडी है कैंडी है कैंडी तो मैं नहीं खा सकती बाहर की चीज़ें मैंने खानी बंद कर दी है बहुत टाइम से और इसाही से मेरा वो कैच नहीं कर रहा है लेकिन कैंडी होगी ना चॉकलेट वाली लेट मी सी यह चॉकलेट कैंडी है तो और नेक्स्ट है हमारा ये क्या है है हैंड मेड विद फ्लव और गैनिक एर ये है ओट मी लेवेंडर डी क्लॉगिंग स्क्रब ओके इस स्क्रब तो खोल के देखते हैं ठीक है पहले पढ़ लेते हैं इसके इंग्रीडियंट्स हैं प्रोसेस्ट रोल्ड ओर्ट्स केन शुगर एप्सम सॉल्ट पिंक हेमालियन सॉल्ट लेवेंडर एक्स्ट्रक्स लेवेंडर एसेंशल ओयल वी से नो टू एड़ेट कॉलर्स आर्टिफिशल प्रेजर्वेटिव्स एसल यूसेज वही है एड़ एड़ वन स्पून ऑफ स्क्रब टो बेस ओफ योगहर्ट मिल्क रोस वाटर एलो जल टोमेटो पेस्ट इन में से कोई भी थी है तो मसाज इन सर्कुलर मोशन्स क्लीन विद वाटर एंड यूस अ जेंटल फेस क्रीम मर्प है 570 वाव और क्वांटि तो अब इसको खोल के दिखते हैं इसकी पैकिंग में बड़ी स्पेशल है यह जूट वाली रसी यहां लगी हुए है देखूं कैसे खूलेगा बहुत अच्छी से सील पैक किया हुआ है अच्छी से लग रहा है यह लग रहा है स्क्रब बहुत सॉफ्ट है और फेस के लिए बिलकुल भी मुझे लग रहा है फेस पे आपको एब्रेजिव नहीं होगा बहुत सॉफ्ट रहेगा इस पेसली जब किसी भी लिक्विड से इसका पेस्ट बन जाएगा तो बहुत ही और खुजबू भी बढ़िया है अब खुजबू एक्सप्लेइन तो नहीं कर पाती है आपको पता ही है लेकिन खुजबू भी बढ़िया है फिर है हमारा इचुन्नो मुन्नो डिपा और इसमें क्या है सब गोल्डेन कलर के इस बार इनने दिये है मतलब यार मुझे बड़ देखें भाइ इसमें क्या है ओ वाओ वॉच है और पैकिंग भी बहुत सही है बहुत प्यारी वाच है यार यह तो नहीं कहाँए बहुत हाइग क्वालिट यह लेकिन लो ग्वालिटी की भी बिलकुल नहीं है एक पहले भी शुगर वाक्स में एक वाच मिली थी लेकिन वह थोड़ी काम अच्छी क्वाल्टी की थी लुक भी अच्छा है और जो इसका ये वांड है वह भी बहुत अच्छा है क्या कहते हैं इसको अरे यार घड़ी का पत्ता बहुत अच्छा लग रहा है देखो अग्यार में इसमें दीजाइन भी है मेरा कैमरे इसकी ब्रेसलेट की डिजाइन को लेकिन ये आफ वाइट क्रीम कलर में है इसमें इसमें दीजाइन जो मतलब बहुत अच्छी लग रहा है तो रियली वेली गुद क्वालिटी वाच, I love it, sugar box आपने लो कमाल कर दिया, और इसमें लिखा भी है, भाया फोकस कर लो, इस वाच चेंजे स कलर, अरे वा, when exposed to sunlight, take it out for some sunshine and watch it change colors, अब ये तो जहें कैसे दिखाएंगे, तो ये बोला है, अच्छा, जो बैटरी इसमें दी तो है, लेकिन बोले, exhaust हो सकती है, तो फिर अगर आपकी exhaust हो जाए, तो watch work ना करें, तो आप एक new battery insert कर लीजेगा, अरे यार, ये तो वैसे भी समझ में आ जाता है, उनको, तो बहुत सुन्दर watch है, यार, मज़ा आ गया कि जैना, जब हाथ मिलो, तब चाहे थोड़ा बहुत समझ में आ सकता है, लेकिन जब पहन लो, तो किसी को कुछ समझ में नहीं आएगा, और इसके looks तो बहुत ये अच्छे वाले हैं, तो देखने में decent watch लगेगी है, फिर ये है हमारा next product, let me see, ये क्या है, style tip, carry it as a sling for a casual day out or flaunt it as a clutch for a formal party dinner, okay, let me open it, so this is how it looks like, guys, oh my god, मतलब मेरे पास ऐसा कभी कुछ नहीं था, अगर क्लाच की तरह ले जाना है, तो इसको ऐसे मतलब लोक कर दू, और sling की तरह ले जाना है, तो इसमें ये sling दिया हुआ है, और क्या लग रहा है, यार, मतलब इसकी क्वार्टी बहुत अच्छी है, बैक की sturdy भी है, और वाव, ये इसका sling है, ये जो combination है, कभी आपने देखा है, ये color combination, मैंने तो नहीं देखा, किसी bag में क्या must है, मतलब लोग color combination भी बड़े अच्छे वाले देते हैं, तो इसमें एक ये single compartment है, और एक ये यहाँ पर zip है, जिसमें आप coin wine रख सकते हो, और भी कुछ जो रखने रख सकते हैं, तो वाव, मतलब गजब है, गजब, बहुत ही गजब है, क्या sober चीज़ है, sober, unique, stylish, सब कुछ, all in one, मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत जादा, आप ज़रूर बताना, आपको कौन सा protect सबसे अच्छा लगा, मतलब classy लग रहा है, यार, बहुत अच्छा, जबकि पता है, मुझे ये color थोड़ा कम पसंद है, still color combination और style की वज़े से, ये मेरा favorite बन जाएगा, में पास ऐसा कुछ भी नहीं है, अब ये है last product, तो देखते हैं, ये क्या है, so guys, ये है, एक hoodie टी-shirt, इस पे लिखा है, cute but psycho, और इप पॉपरे, cute but psycho, और इसकी quality, मतलब इतनी soft है, यार, इतना अच्छा लग रहा है, हला कि मेरे को जब options में दिखाया थो, तो मेरे को woolen वाला hoodie, मुझे तो woolen ही लग रहा था, वो बड़ा मनता होने का, लेकिन ये भी एक अलगी चीज है, मतलब बहुत stylish, soft, guys, मैं अपनी मन की स subscription boxes है, जब भी उनकी anniversary edition होता है, बिल्कुल बेकार होता है, regular वालों से बिल्कुल बेकार निकलता है, लेकिन sugar box ने खुश कर दिया, अपने anniversary edition से, बस ये थोड़ी मीठी वाली चीज थोड़ी बड़ी दे रहते हैं, अगर मुझे किसी को देना भी होगा, तो एक चुन्न्न् नहीं लगेगी, खेर कोई बात नहीं, तो बहुत सही है भाई, बहुत सही है, आपको कैसा लगा, जरूर बताईएगा, और आपका फेवरिट प्रोड़क्ट कॉन से है, इसमें से वो जरूर बताईएगा, मुझे से पूछेंगा तो मुझे सब कुछ बहुत अच्छा लग मुझे लग रहा है कि कोई भी चीज बच्ची नहीं होगी जो ना हो, ज्वैलरी है, स्किन केर है, और ये एक्सेसरीज हैं, और क्लोधिंग है, विंटर के साफ़ से ये एर मफ्स हैं, वाच है, मतलब क्या चाहिए यार, क्या थे ना बच्चे की जान लोगे क्या, इन लोग तो अगर मैं आप मुझे एगरी करते हैं, और आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो सकता है, थोड़ा लॉंग हो गया है, क्योंकि मैं अतनी एनरजेटिकली नहीं बोल पारी हूं जल्दी जल्दी, बट स्टिल अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और कॉमेंट करें अपना फेवरेट प्रोड़क्ट, तो गाइस, अट वस एट, आपको ये वीडियो तो सी यू इन दे नेक्स वीडियो, तिल देन ठेक्या, बबाई